ओम शांति। आज हम बात कर रहे हैं 17 जून के ईश्वरीय वरदान की, जहाँ परम पिता परमात्मा चाहते हैं कि हम अचल अडोल हो जाएँ और कोई भी परिस्थिति हमें हिलाए ना, ताकि हम औरों के लिए अच्छा सोच पाएँ, अच्छी भावना रख पाएँ, अच्छी महसूसता रख पाएँ और उनके लिए हम दुआएँ रख पाएँ अपने दिल में। तो देखें परमात्मा कहते क्या हैं, बाबा कहते हैं अचल स्थिति द्वारा मास्टर दाता बनने वाले विश्व कल्याणकारी भव। अचल मतलब कोई आपके बारे में चाहे कुछ भी कहे, अच्छा कहे, बुरा कहे, आपकी निंदा करे या स्तुति करे, आपको लाभ पहुंचाए या हानि पहुंचाए, आपकी जय कराए या पराजय कराए, लेकिन आप अचल हैं, आपको कोई असर पड़ता नहीं है। अचल स्थिति द्वारा मास्टर दाता बनने वाले विश्व कल्याणकारी भव। जो अचल स्थिति वाले हैं उनके अंदर यही शुभ भावना, शुभ कामना उत्पन्न होती है कि यह भी अचल हो जाएं, कि मैं तो हूं अचल, मुझे परमात्मा ने ज्ञान देके अचल बना दिया है, लेकिन ये जो आत्माएं हैं, जो ये संबंधी हैं, जो मेरे साथी हैं, जो मेरे जान पहचान वाले हैं, ये भी अचल हो जाएं। कितनी ऊंची भावना है। अचल स्थिति वालों का विशेष गुण होगा रहम दिल। उनको औरों के ऊपर रहम आएगा, क्योंकि उनको पता है कि जो व्यक्ति क्रोध कर रहा है या अहंकार दिखा रहा है या ईर्ष्या या घृणा दिखा रहा है और उससे रिएक्ट कर रहा है, वो बेचारा कमज़ोर है, उसको बीमारी हुई हुई है मन की। तो फिर हमें क्या करना है? रहम दिल बनना है। हर आत्मा के प्रति सदा दातापन की भावना होगी कि किसी भी तरीके से इस आत्मा के मन में, बुद्धि में विवेक आ जाए और इसको अपना भाग्य बनाने का रास्ता मिल जाए। उनका विशेष टाइटल ही है विश्व कल्याणकारी। वो सिर्फ एक का कल्याण नहीं करते, पूरे विश्व का कल्याण का सोचते हैं। उनके अंदर किसी भी आत्मा के प्रति घृणा भाव कि ये तो मेरे से नीचे है, इसकी सोच नीचे, इसके कर्तव्य नीचे है, द्वेष भाव है ना, किसी का आप क्या कर रहे हैं, आप किसी के बारे में बुरा सोच रहे हैं, क्रिटिसाइज कर रहे हैं, कंप्लेन कर रहे हैं, ईर्ष्या भाव या गलानी का भाव उत्पन्न नहीं हो सकता। गलानी करना मतलब बेइज्जती करना, क्रिटिसाइज करना, ये आप कर नहीं सकते हैं। सदा ही कल्याण का भाव होगा कि उस आत्मा के प्रति आपको कभी भी ये महसूस नहीं होगा कि इस आत्मा में ये कमजोरी है, ये कमी है, आपको उससे jealousy या ईर्ष्या हो रही है या आप उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं, तो ना आपके पास में द्वेष होगा, jealousy होगी, ना आप उसके अंदर घृणा होगी। आपको कोई, कोई भी उसका संस्कार ऐसा हो जो कि आपको पसंद ना आता, ऐसा होगा ही नहीं, क्योंकि आप उसके अंदर अच्छाइयाँ देखेंगे, कुछ ना कुछ तो उसके अंदर है, आत्मा के अंदर, जो कि अच्छा है। तो ये भावना रखते हुए आप अपने जीवन में एक पुण्य आत्मा, महान आत्मा बन सकते हैं। और ये बने कैसे, इसकी विद्या तो आपको ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में मिलती है, जहाँ पर आप आकर के सीखते हैं कि सारी परिस्थितियों में आप अचल अडोल कैसे रहें। और ये सीखने के लिए आप सात दिन का कोर्स करें, दिन में 45 मिनट निकालें, चाहे सात दिन आप कंटिन्यू करें, चाहे गैप करके करें, वो आपकी मर्जी है। इसके साथ ओम शांति।